क्यों जी, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे गाय को ठंडी लग रही हो। इसे होना हो एक दो और कम्बल डाल दिए जाएं।
लग तो मुझे भी रहा है। चलो एक काम करता हूँ, इसको अंदर बांध देता हूँ, थोड़ा आग जला देंगे तो सिकती रहेगी। ठंडी की वजह से ये खाती पीती भी नहीं है, बहुत दुबली होती जा रही है।
सही कह रहे हो। लाइए मुझे दूध दे दीजिए और आप जाइए, इसको पहले अंदर बांध दीजिए, बहुत ठंडी लग रही है इसको।
अरे खा तो ले पहले, खा लेगी तभी तो बांधेंगे, उधर कुछ है भी नहीं है। खा ले तो फिर आराम से बांध देंगे तो बंधी रहेगी। तुम एक काम करो, पहले गोबर वोबर तो साफ कर दो, इधर उधर पूरा बिखरा पड़ा है।
ठीक है, जब खा ले तो बांध दीजिएगा। लाइए दूध, मैं तो जा रही हूँ घर, क्योंकि मुझसे तो खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा है, मेरे हाथ पैरों में बहुत दर्द हो रहा है। अब मैं इधर तक जैसे आई हूँ तो मैं ही जान रही हूँ, पैर भी नहीं रखे जा रही है, ऐसा लग रहा है जैसे मेरे पैरों पैरों ना किसी ने डंडे मारे हों, इतना दर्द हो रहा है।
अरे हाँ तो क्या हुआ, अभी गोबर वोबर तो साफ करना ही पड़ेगा, इतने दिनों से पड़ा है, अब इतने दिन से तुम घुमाई कर रही थी तो गंदगी तो होगी ही, साफ कर दो थोड़ा।
आज तो हमसे होगा नहीं, हम सही बता रहे हैं। एक काम कीजिए ना, दूध मुझे दीजिए, मैं घर जाती हूँ, आप ना सफाई कर दो, क्योंकि मेरे पैरों में इतनी दम नहीं है कि मैं इतनी देर खड़ी हो सकूं या चल सकूं। जाऊंगी घर, थोड़ा लक्ष्मी बहू या सुनता बहू से बोलूँगी तेल गरम करके थोड़ी मेरे पैरों में मालिश कर दें, इतना दर्द हो रहा है कि बता नहीं सकती।
सही कह रही हूँ, लक्ष्मी बहू सुनता बहू तो पत्थर की बनी है ना, वो तो जैसे गई नहीं थी तुम्हारे साथ, उनको तो थकान लगी नहीं होगी, उनके पैरों में तो दर्द होता नहीं होगा, है ना। तुम तो जाके मालिश करवा लोगी, वो किससे करवाएंगी? हम्म?
अरे वो बहू है, लड़का बिटिया है, उनमें हमें अंतर नहीं है। अब हमारा बुढ़ापा आ गया, उनकी लड़का ही है, उनको थोड़ी ना इतना दर्द होता है, हमारी अवस्था दूसरी है।
हाँ सही बात है, अवस्था तो मेरी भी दूसरी है, इसीलिए तो कह रहा हूँ कि जैसे तुम उनसे उम्मीद लगाई हो, मैं तुमसे लगाई हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि ये सब गोबर वोबर साफ हो जाए तो सही रहे।
लाइए दूध इधर, आपकी बातें ना हो तो कोई पूछे भी ना आपको। दूध देना हो तो दीजिए, वरना हम जा रहे हैं।
ठीक है, लो पकड़ो,
लाइए दीजिए।
लो निकलो जाओ। चलो ये खा ले, इसको अंदर बांध देता हूँ, अब मैं ही गोबर साफ कर दूंगा, अब क्या किया जाए। और हमारी मैडम जी तो भाई थकी हुई है, हारी हुई आई हैं, वो तो कुछ करेंगी नहीं। अब गौ माता को ऐसे कीचड़ में नहीं बांध सकते ना, और जड़ आ जाएंगी, इसलिए इनको अंदर बांधा जाए, ये खा ले, इसके बाद घर चला जाए।
हाँ हाँ हाँ,
आज सुकून मिला है, बड़े दिनों के बाद धूप देखने को मिली है। बड़ा मज़ा आ रहा है धूप में बैठ के। वैसे मुझे धूप पसंद नहीं है, लेकिन सर्दियों की धूप तो ऐसी लगती है कि खा जाओ, इतनी ठंडी लगती है। चलो यहीं आराम से बैठ के कॉफ़ी पीती हूँ, यहीं थोड़ा अपने हाथ पैर सेकती हूँ। बहुत तेज़ ठंडी लग रही थी, आज धूप निकली है मेरे मन की। यहीं थोड़ा देर बैठती हूँ।
हैं, ये क्या लग रहा है अभी सो ही रही हैं, अभी ये लोग जगी नहीं है क्या? देखो तो दोपहरा होने को जा रही है, अभी तक ये सो ही रही हैं। लक्ष्मी बाबू, सुनता बाबू, प्रिया बाबू, उठो। अरे भाई दूध ले लो। सो ही रही हो क्या अभी पड़े पड़े?
जी माँ जी बताइए।
अभी तक तुम्हारे सूता पड़े थे क्या, सो रही थी? हैं, देखो तो दोपहरा होने को जा रही है, ये सोने का टाइम है?
नहीं माँ जी, हम तो बहुत देर के जगे हैं, काम कर रहे थे, कोई नहीं सो रहा था।
और वो महारानियाँ क्या कर रही हैं दोनों? सुनता बहू, प्रिया बहू जगी हैं, वो अभी सो ही रही हैं?
नहीं माँ जी, कोई नहीं सो रहा है, सब जग गए हैं। प्रिया अब शायद वॉशरूम में है और छोटी यहीं कहीं होगी, कुछ कर रही होगी।
अच्छा चलो फिर ठीक है, लो ये दूध पकड़ो, रख दो, आधा दूध जमा देना, आधा दूध गरम कर लो और एक कप हमें चाय बना दो। और सुनो, थोड़ा तेल गरम कर दो हमारे लिए, हम जा रहे हैं बाहर, धूप में बैठेंगे थोड़ी देर गार्डन में। सुनता बहू से बोलो थोड़ी हमारे पैरों में मालिश कर दे।
जी माँ जी लाइए।
थोड़ा सा सरसों का तेल एक कटोरी में डाल के गरम कर लो और लेके आओ।
ठीक है माँ जी लाती हूँ। यहीं पे ऐसे गरम कर देती हूँ। कौन जाए उधर, किचन में तो बहुत ठंडी लगती है, इधर ही आग भी है, यहीं पे पानी भी गर्म होता रहेगा मेरा, माँ जी का तेल भी गर्म हो जाएगा। अरे बड़ी दीदी ये क्या कर रही हो? तेल गरम कर रहे हैं प्रिया, माँ जी के पैरों में बहुत सूजन आ गई है, बोल रही हैं बहुत दर्द हो रहे हैं तो थोड़ा गरम कर दूँ मालिश करवाने के लिए। वही कर रहे हैं तो हमने सोचा इधर ही ऐसे कर देते हैं, पानी गर्म होता रहेगा, यहीं थोड़ा हम भी सेक लेंगे हाथ पैर। अच्छा जी तो ये बात है, तो ऐसे तो आप भी जल जाएंगी, कटोरी गर्म नहीं होगी? हाथ तो कम से कम हटा लो। अरे नहीं होगी कटोरी गर्म, हम दूर से उसको आँच दिखा रहे हैं ना, अब इतना गर्म थोड़ी ना करना है, कौन सा पूड़ी निकालनी है उसमें, मालिश ही तो करनी है, थोड़ा सा कर लेते हैं। अच्छा चलो ठीक है। दीदी चाय वाय नहीं अभी बनी क्या?
नहीं प्रिया, चाय कहाँ बनी है? अभी तो दूध आया है। माँ जी अभी गाय का दूध निकाल के आई हैं, जस्ट अभी रख के आए हैं। कह रही थी आधा जमा देना, आधा पका लेना और चाय बना। बस तेल दे आए जाके, आते हैं फिर बनाते हैं चाय। चलो ठीक है, आप एक काम कीजिए, आप तेल गरम करके माँ जी को दे आइए, हम जब तक जाके गैस में चाय बना लेते हैं। आप पियेंगी ना? हाँ क्यों नहीं, पिला दोगी तो ज़रूर पियेंगे। फिर ठीक है, तो जाती हूँ, एक कप आपकी, एक मेरी, एक माँ जी की, एक पापा जी की बना के लाती हूँ। बच्चे तो दूध पियेंगे। हाँ प्रिया, ये कह रही थी अगर दूध गर्म करना तो एक एक गिलास ना बच्चों का दूध अलग से गर्म करके ना उसमें हल्दी थोड़ी सी डाल देना, है ना, तो बच्चे भी थके हुए हैं तो उनकी भी थकान उतर जाएगी। ठीक है दीदी, डाल के हल्दी गरम कर देंगे हम। चलो अब मेरा तेल तो हो गया गरम, जाती हूँ माँ जी को दे आऊँ। हैं ये क्या, प्रिया सही कह रही थी क्या, कटोरी गरम हो जाएगी? ये तो सच में बहुत तेज़ गरम हो गई है। बट कोई बात नहीं, अभी जा रही हूँ, जल्दी से दे के आती हूँ।
सुनता बहू, तुम यहाँ बैठी हो?
हाँ माँ जी, मुझे ठंडी लग रही थी तो मैंने सोचा थोड़ी देर धूप ले लूँ।
चलो ठीक है। चाय वाय बन गई क्या?
नहीं माँ जी, चाय तो कहाँ बनी है, दूध था ही नहीं तो चाय बनेगी कहाँ से, हम तो कॉफ़ी पी रहे थे।
ओ हमें पता नहीं था, तुम तो कॉफ़ी वाली हो, कॉफ़ी पीती हो। चलो हटो, बैठने दो।
जी माँ जी, लीजिए माँ जी, बैठ जाइए।
बैठो, खड़ी क्यों हो?
ठीक है। क्या बात है, माँ जी इतनी प्यार से बोल रही हैं, कुछ ना कुछ तो दाल में काला है, वरना माँ जी हमसे इतने प्यार से कहाँ बात करती हैं। लो माँ जी, ले आए तेल गरम करके।
लाओ तो लक्ष्मी बहू, बहुत पैरों में दर्द हो रहा है, थोड़ी मालिश कर दो बहू। सुनता बहू, लाओ तो बेटा, ले ले तेल लक्ष्मी बहू से, मेरे पैरों में थोड़ी मालिश कर दे। उठा भी नहीं जा रहा, चला भी नहीं जा रहा। उतना गाय की धोनी करने गए थे, पूछो ना कैसे गए हैं, गोबर तक पड़ा है वहीं पे, कुछ नहीं किया है। पापा जी से बोल आए हैं कि कर दे, बड़ा दर्द हो रहा है पैरों में।
लो देखा, हमने कहा था ना कुछ तो दाल में काला है। माँ जी इतनी मीठी मीठी बातें कर रही हैं, मालिश है करवानी थी हमसे। हमारे तो खुद ही पैर फटे जा रहे हैं, हम क्या मालिश करेंगे। लो छोटी पकड़ो, कर दो माँ जी के थोड़ा सा मालिश।
क्या हो गया छोटी? क्यों रोने लगी एकदम से? अरे हमारे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है, टूटे जा रहे हैं, क्या करें रे रे। हमारे पैरों में फटे जा रही है ना से इतना दर्द हो रहा है।
सुनता बहु बेटा क्या हो गया? दिखाओ कहाँ दर्द हो रहा है, बताओ बताओ।
अरे कहाँ बताए, पूरा शरीर फटा जा रहा है, हाथ पैर सर सब बहुत दर्द हो रहा है। रुको छोटी रुको, रो नहीं, दिखाओ कहाँ दर्द हो रहा है, लाओ हम तुम्हारी मालिश कर दें, लाओ लाओ पैर दबा दें।
लक्ष्मी बहू दबा दो पैर, लग रहा है फाटन उठी है, जल्दी जल्दी दबाओ, ये फाटन भी बहुत खराब होती है। लाओ हम सर दबा देते हैं, आराम मिल जाएगा बेटा, परेशान ना हो, मिल जाएगा आराम।
क्या हो गया, इतनी तेज तेज कौन रो रहा था?
अरे कोई नहीं रो रहा था, सुनता बहू के हाथ पैरों में फाटन उठ गई एकदम से, दर्द के मारे ये बेचारी तड़प गई एकदम, वही है रो रही थी।
हम्म, मैं सोचूं क्या हो गया, मतलब छोटी दीदी की फिर से नौटंकी चालू। प्रिया चुप रहो, ज़्यादा मत बोलो। अरे दीदी ज़्यादा कहाँ बोल रहे हैं, जो सच है वही तो बोल रहे हैं। माँ जी चाय पी लीजिए, चाय ले आए हैं।
प्रिया बहू तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है, तुम्हारी जेठानी की तबीयत खराब हो गई, उसके हाथ पैरों में सर में फाटन उठी है और तुम चाय लेके खड़ी हो, हैं? बेवकूफ कहीं की, चाय दिखाई दे रही है तुम्हें? ये नहीं कि चाय आए एक तरफ फेंको, आप पैर दबाओ। देखो तो कैसी बेचारी चारों खाना चित्त पड़ी है, आओ जल्दी से दबाओ पैर।
जी माँ जी जी आ रहे हैं। लाओ दीदी दबा दें आपके पैर, फाटन बंद हो जाएगी। अरे जल्दी जल्दी दबाओ, दम निकली जा रही है। माँ जी बहुत दर्द हो रहा है। छोटी परेशान ना हो, आराम मिल जाएगा। अरे दीदी कैसे मिल जाएगा आराम जब आप सही से नहीं दबाओगी? सही से दबाओ मेरे हाथ पैर।
अरे का सड़े सड़े हाथों दबा रही हो, अच्छे कड़े हाथों दबाओ तेजी से। प्रिया भाव ढंग से दबाओ।
जी माँ जी, ऐसे काम करवाया जाता है सासों और जेठानी और देवरानियों से। देखा मेरी टेक्निक, मुझसे मालिश करवा रही थी, उल्टे करवा ली ना सबसे एक साथ। आ गया ऊँट पहाड़ के नीचे। माँ जी के पैरों में बहुत दर्द हो रहा था ना, अब दर्द वर्द का पता नहीं है। दीदी क्या हो गया आपको, मिर्गी आ रही है क्या? ये क्या कर रही हो?
बहुत दर्द हो रहा है, कोई ढंग से नहीं दबा रहा। अरे अरे मरी जा रही हूँ, क्या करूँ? कोई पैर नहीं दबा रहा।